Hi friends, welcome back. आज हम बात करेंगे zee entertainment का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीजन है कि मेरे पास बहुत सारी क्वेरी थी इस स्टॉक को लेकर। जिन लोगों ने इसको टॉप पे बाय किया है, उनके मन में एक डर है, एक फियर है कि ये जो गिरावट हो रही है वो कहाँ पे जाकर रुकेगी। जिन लोगों ने अभी तक बाय नहीं किया है उनके मन में भी एक सवाल होगा कि क्या एक अपॉर्चुनिटी है इस स्टॉक को बाय करने का, इस स्टॉक को लेकर मेरी स्ट्रेटजी क्या है। इन सारी चीज़ों को आज की वीडियो में सीखेंगे। लेकिन ये बाय और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। मेरा पर्पस आपको सिर्फ इतना सिखाना है कि अगर आप टेक्निकल के ऊपर एक्सपर्टाइज रखते हैं तो किसी भी स्टॉक को बिल्कुल बॉटम में बाय करके उसको टॉप पे सेल करके बहुत सारा पैसा बना सकते हैं। तो ये है zee entertainment का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट पैटर्न। स्विंग ट्रेडिंग के लिए मैं हमेशा डेली टाइम फ्रेम का यूज करता हूँ। अब हम करेंगे zee entertainment का टेक्निकल एनालिसिस और ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। मैं हमेशा बोलता हूँ कि कोई भी स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा ये सिर्फ उस स्टॉक का फंडामेंटल और टेक्निकल बताएगा। अगर आप इस चीज़ पे अपनी पकड़ रखते हैं, आपको मार्केट में किसी की भी सुनने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ी सी अगर आप मेहनत कर देंगे, जैसा मैं करता हूँ कि मेरे पास ट्रेडिंग व्यू में ये देखो मल्टीपल वॉच लिस्ट हैं, तो मैं एक एक करके इन सारे स्टॉक को देखता हूँ। इन स्टॉक पे मैं मेहनत करता हूँ, चार्ट पे मेहनत करता हूँ, मुझे किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। और मेरा विश्वास करें, अगर आपने थोड़ा सा मेहनत कर दिया तो इस पूरे मार्केट में आपसे बड़ा एनालिस्ट कोई भी नहीं हो सकता। और काम करने का ना यही तरीका है, जैसे मैंने आपको दिखाया। एक एक करके आपको स्टॉक को देखना है, उसको स्क्रीनर पर चेक करना है, चार्ट पैटर्न पे अपनी पकड़ बनानी है। ओके, अब आते हैं वापस से zee entertainment के ऊपर और यहाँ पे चार्ट की हम करते हैं टेक्निकल एनालिसिस। ओके, अब ध्यान से देखना, ये जो स्टॉक था एक बड़े या एक बड़े अपट्रेंड में था, यहाँ से एक बड़ा अपट्रेंड था और उसके बाद रातों रात स्टॉक खराब हो। ऐसा ही होता है, अच्छा स्टॉक रातों रात खराब हो जाता है, क्योंकि जब ऑपरेटर डिस्ट्रीब्यूट कर चुके होते हैं, जो लोग नॉविस हैं, जो लोग फोमो में बाई करते हैं, जब उनको पूरा का पूरा माल चिपका दिया जाता है उसके बाद से वो स्टॉक ख़राब हो जाता है और जब तक डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ रहता है तब तक स्टॉक अच्छा होता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक बड़ी गिरावट थी। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे एक पैटर्न बना था, ये मैं एक बार इस पैटर्न को आपको दिखाऊंगा, ये पैटर्न बना था। ओके, और ये जो पैटर्न था इसको क्या बोलते हैं, इस पैटर्न को बोलते हैं failed ascending triangle. Failed ascending triangle क्या होता है, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने ड्रॉ करके रखा है, ऊपर वाली जो लाइन है इसको बोलते हैं रेसिस्टेंस की लाइन। तो फेल्ड असेंडिंग ट्रायंगल फॉर्म होने के लिए सबसे पहले तो हम असेंडिंग ट्रायंगल को समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखो स्टॉक प्राइस यहाँ से एक रेसिस्टेंस लेता, रेसिस्टेंस लेता है, वापस से सपोर्ट लेगा, अगेन यहाँ से एक रेसिस्टेंस लेगा और यहाँ पे सपोर्ट लेगा। फर्दर इसमें बाइंग होगी और स्टॉक रेसिस्टेंस लेगा और यहाँ पे सपोर्ट लेगा। उसके बाद आप देखोगे तो ये जो, ये जो स्टॉक है एक ट्रायंगल के अंदर यहाँ पे फंस रहा है।
अगर प्राइस इस ट्रायंगल को तोड़कर ऊपर निकलता है तो इसका मतलब ये है कि जो अप ट्रेंड चल रहा था वो कंटिन्यू रहेगा। लेकिन अगर प्राइस ऊपर जाने के बजाय इस सपोर्ट को तोड़कर नीचे आ जाए, तब हम ये बोलेंगे कि यहाँ पे जो असेंडिंग ट्रायंगल था वो फेल हो गया। अब असेंडिंग ट्रायंगल जब फेल होता है तो इसका मतलब ये है कि अब स्टॉक में गिरावट होगी, स्टॉक नीचे जाएगा। ओके, तो यहाँ पे असेंडिंग ट्रायंगल तो बना था लेकिन वो फेल हो गया। असेंडिंग ट्रायंगल के बनने के कुछ जो क्राइटेरिया है मैं आपको बता दूं कि हमारे पास कम से कम दो रेसिस्टेंस और दो सपोर्ट होने चाहिए। यहाँ पे जो रेसिस्टेंस होगा वो लगभग सेम जगह पे होगा या थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन जो सपोर्ट होगा ना वो हायर हाई होगा, सपोर्ट बढ़ते क्रम में होगा, तब जाकर यहाँ पे जो प्राइस है ना एक ट्रायंगल के अंदर फंसेगा। तो यहाँ पे असेंडिंग ट्रायंगल फेल हो गया, स्टॉक नीचे आ गया। ओके, अब स्टॉक नीचे आ गया तो हमें एक चीज़ और देखना है, जैसे यहाँ पे ये जो कैंडल बना था इसने सपोर्ट लाइन को तोड़कर नीचे क्लोजिंग दे दी, लेकिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो कैंडल था ना इसने रिटेस्टिंग की कोशिश की, ये वाला कैंडल, लेकिन ये भी फेल हो गया। तो जब भी सपोर्ट टूटता है और वापस से प्राइस एक्शन बनता है रिटेस्टिंग का, यानी यहाँ से इस तरीके का बनता है और ये फेल हो जाता है, तो ये बाजार में मजबूत मंदी का निशानी है, यानी बाजार में अब बड़ी गिरावट होगी। तो यहाँ पे फेल्ड असेंडिंग ट्रायंगल ने कंफर्म कर दिया था बाजार में गिरावट होगी। अब उसके बाद अगर आप देखोगे तो ये जो स्टॉक है यहाँ से एक प्राइस एक्शन बनाकर नीचे आ रहा है। ओके, अब यहाँ पे शॉर्टर टाइम फ्रेम में भी एक चार्ट पैटर्न बन रहा है। ओके, वो कैसे बन रहा है मैं आपको दिखाऊंगा, ध्यान से समझना। तो यहाँ पे ये जो चार्ट पैटर्न है आप इसको देखो, यहाँ पे ये जो लाइन था ये है रेसिस्टेंस की लाइन, इसको मैंने मार्क कर दिया। उसके बाद मैंने ना यहाँ पे एक सपोर्ट की लाइन ड्रॉ कर दिया। अब अगर आप देखोगे तो ये जो स्टॉक है एक डिसेंडिंग ट्रायंगल के रूप में फॉर्म हो रहा है। डिसेंडिंग ट्रायंगल क्या है? डिसेंडिंग ट्रायंगल एक बियरिश चार्ट पैटर्न है, जो कैसे बनता है वो इस तरीके से बनता है। यहाँ पे स्टॉक सपोर्ट लेगा, रेसिस्टेंस, सपोर्ट, रेसिस्टेंस और यहाँ पे सपोर्ट, और इस तरीके से अगर आ, ये जो है एक ट्रायंगल में आ जाएगा। उसके बाद से अगर ये जो सपोर्ट है ब्रेकडाउन होता है तो इसका मतलब ये है कि अब स्टॉक में फिर से गिरावट होगी। तो यहाँ पे अब क्या करना है, यहाँ पे zee entertainment में हमारी स्ट्रेटजी क्या होगी, तो यहाँ पे zee entertainment में अभी वेट एंड वॉच की स्थिति है, यानी अगर ये जो सपोर्ट है अगर ये टूटता है और टूटने के बाद वापस से रिटेस्टिंग होती है और फेल हो जाता है, तो इसका मतलब ये है कि zee entertainment में अब फर्दर बड़ी गिरावट होने वाली है, स्टॉक काफ़ी नीचे जाएगा। लेकिन ये जो डिसेंडिंग ट्रायंगल है अगर फेल हो जाता है, देखो हर बुलिश चार्ट पैटर्न या हर बियरिश चार्ट पैटर्न का एक फेल्ड पैटर्न होता है। तो अगर यहाँ पे ये जो पैटर्न है फेल हो जाता है, यानी अभी तक मैंने आपको क्या बताया, मैं एक बार इसको हटा देता हूँ, ठीक है।
मैंने बताया कि ये नीचे आएगा, लेकिन अगर यहाँ पे इस तरीके से नहीं आके ये यहाँ पे डबल टॉप बना के ऊपर निकलता है तो हम ये मानेंगे कि ये जो डिसेंडिंग ट्रायंगल था फेल हो गया, अब यहाँ पे फर्दर गिरावट नहीं होगी। तो यहाँ पे zee entertainment में अभी वेट एंड वॉच की स्थिति है, जब तक स्टॉक ट्रायंगल में है और किस साइड ये अपना मूवमेंट दिखाता है तब तक फ्रेश एंट्री के लिए मैं वेट करूंगा। अगर यहाँ से एक बड़ा ग्रीन कैंडल बनता है और उसके बाद अच्छे वॉल्यूम्स आते हैं और स्टॉक प्राइस एक विजिबल चार्ट पैटर्न बनाता है, एक स्टॉक एक कैंडल के बेस पे मैं भाग कर बाई नहीं करता, मैं यहाँ पे टाइम दूंगा, एक विजिबल चार्ट पैटर्न के फॉर्म होने का वेट करूंगा। जब इस तरीके का कुछ पैटर्न बनता है वहाँ पे टेक्निकल बताएगा कि अब यहाँ पे एंट्री लेना है। लेकिन अगर स्टॉक इस सपोर्ट को तोड़कर नीचे आता है और वहाँ पे निगेटिव प्राइस एक्शन बनता है, कैसे ये इस तरीके से अगर बनता है तो वहाँ पे एंट्री लेना सही नहीं है। तो इस तरीके से हमें किसी भी स्टॉक में अपनी एंट्री या फिर एग्जिट डिसाइड करना है। ये कैसे पॉसिबल है? जब आप प्रोफेशनल तरीके से काम करोगे। मार्केट में अगर आपको ये लगता है कि आप किसी की सुनकर काम कर लोगे और आप पैसे बना लोगे तो ये इम्पॉसिबल है। जो बड़े-बड़े कैपिटल मैं यूज करता हूँ, आज जब इतना बड़ा-बड़ा पैसा मैं डालता हूँ तो मैं किसी की सुनता नहीं हूँ, मैं अपना जो एनालिसिस है मेरा उसके ऊपर भरोसा है। ये निफ्टी का वन थाउजेंड का चार्ट है, मैं एक एक करके इन सारे स्टॉक को देखता हूँ कि कहाँ पे पैटर्न बन रहा है, कहाँ पे एंट्री है, कहाँ पे एग्जिट है। उसके बाद मैं फंडामेंटल को देखता हूँ, वहाँ पे मुझे कन्विक्शन आता है, तब मैं बाई करता हूँ। इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर स्टॉक फर्दर नीचे जाता है तो एक अपॉर्चुनिटी होती है अच्छे स्टॉक को ऐड करने का। ये है काम करने का प्रोफेशनल तरीका और इसी को काम करके मैं मार्केट में लगातार प्रॉफिटेबल हूँ और इस चीज़ को मैंने कई दफ़ा शेयर भी किया है। अगर आप डिटेल में स्टॉक मार्केट को सीखना चाहते हैं कि किस तरीके से हम अपनी एंट्री, एग्जिट, रिस्क मैनेजमेंट, इन सारी चीज़ों को हम डिसाइड करें, तो आप एक सितंबर से जो मेरा कंप्लीट स्विंग ट्रेडिंग का क्लास शुरू हो रहा है आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में अगर आपने यूट्यूब पर ज्वाइन बटन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप ले सकते हैं, जहां पे मैं कंटिन्यू जो भी चार्ट मुझे समझ में आता है, जैसे मैं हमेशा चार्ट देखता हूं तो जो भी चार्ट मुझे समझ में आता है वो आपके साथ शेयर करता हूं ताकि आप चार्ट पैटर्न पे अपनी पकड़ बना सके। अब मैंने इतनी सारी बातें बोला तो एक चीज़ मैं फिर से क्लियर कर दूं कि यहाँ पे मेरा बाय और सेल का बिल्कुल भी रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you so much.